हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो गाइस आज मैं आपके साथ एक और प्रोडक्ट रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ, T N W green tea face wash का आज मैं आपके साथ रिव्यू शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आज मैं आपके साथ T N W the natural wash green tea face wash का रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ। तो ये है the natural wash green tea face wash modern Ayurvedic formulation. तो guys made with the richness of almond oil and vitamin C. तो गाइस ये टी एन डब्ल्यू का जो green tea face wash है, इसमें almond oil and vitamin C इसके साथ यूज़ किया गया है। तो ये तीनों ही चीज़ें हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। तो guys specially for dry skin. तो गाइस यहाँ पे इन्होंने स्किन टाइप इन्होंने मेंशन की है dry to combination skin. Dry to combination skin type के लिए ये फेस वॉश है। जिनकी स्किन ड्राई है या फिर कॉम्बिनेशन स्किन है वो ये फेस वॉश यूज़ कर सकते हैं। नेट वेट है इसका 100 M L and made in India, dermatologically tested product है। तो गाइस जो इसकी आउटर पैकेजिंग है वो है कार्डबोर्ड की पैकेजिंग की हुई है। इसके साथ साथ काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। तो गाइस हम सबसे पहले क्या देखते हैं कि हमें क्यों ये वाला प्रोडक्ट यूज़ करना है, तो वो देख लेते हैं। Why to choose the T N W face wash? First, moisturizes dry skin, minimize open pores, reduce dullness and impurities, and diminishes tanning, deep cleanses the skin. तो गाइस ये हमारी स्किन को डीप क्लीन करता है, मिनिमाइज करता है ओपन पोर्स को। तो गाइस इसके बाद हम देख लेते हैं इस प्रोडक्ट को ओपन करके कि इस प्रोडक्ट की जो इनर पैकेजिंग है, जो ये फेस वॉश की पैकेजिंग है वो कैसी है। उसके साथ गाइस इन्होंने हमें एक छोटी सी स्लिप दी हुई है जिस पे इन्होंने अपने प्रोडक्ट बताए हुए हैं कि इनके और कौन-कौन से प्रोडक्ट हैं, इस इनके स्किन केयर प्रोडक्ट हैं, बॉडी केयर प्रोडक्ट हैं, लिप केयर है एंड हेयर केयर प्रोडक्ट आपको मिल जाएंगे। आप इनकी वेबसाइट पे जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस इसके बाद अगर हम इस प्रोडक्ट की, इस फेस वॉश की बात करें तो एक ट्यूब की फॉर्म में ये हमें प्रोडक्ट मिलता है और फ्रंट पे इन्होंने वही सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है जो मैंने आपको पहले बता दी, वही सारी इंफॉर्मेशन इन्होंने यहाँ पे भी प्रोवाइड की है। तो गाइस इसकी, इसका मार्केट प्राइस जो अगर हम बात करें तो मार्केट प्राइस इसका है टू नाइन्टी फाइव रुपीज़। मैंने इसे ऑनलाइन परचेज़ किया था। तो ट्वेंटी फोर मंथ इसकी शेल्फ़ लाइफ आपको मिल जाएगी।
और गाइस इन्होंने इसके ऊपर मेंशन किया हुआ है sulphate and paraben free product है। तो इन इनका tnw का ये आ, कहना है कि जो भी इनके प्रोडक्ट हैं इनमें इन्होंने जो भी इंग्रेडिएंट्स मेंशन किए हैं या फिर इन्होंने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो ऐसे इंग्रेडिएंट इन्होंने यूज़ किए हैं जो हमारी स्किन को हार्म नहीं करेंगे, जो हमारी स्किन के लिए हार्मफुल नहीं होंगे। इनके साथ हमारी स्किन को कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। ये कहना है tnw के जिनकी ये प्रोडक्ट है इनका कहना, tnw के का कहना है। तो गाइज़ इनकी अगर हम इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इंग्रेडिएंट्स भी मैं आपको बता देती हूँ इसमें इन्होंने कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं। तो गाइस इसमें ग्लिसरीन आलमंड ऑयल, तो गाइस इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स इन्होंने मेंशन किए हैं उसमें इन्होंने फर्स्ट इंग्रेडिएंट बोला है आलमंड ऑयल। तो आलमंड ऑयल हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, नरिश करता है और जो भी दाग धब्बे होते हैं उन्हें लाइट करने में हमारी हेल्प करता है। इसके बाद गाइस इसमें जो सेकंड इंग्रेडिएंट है वो है पद्मा का एक्सट्रैक्ट, जो हमारी स्किन को स्मूथ करने में एंड हमारी स्किन को सॉफ्ट करने में हमारी हेल्प करता है। नेक्स्ट हमारे पास है green tea extract. Green tea extract के साथ क्या होता है, हमारे फेस पे जो भी डार्क सर्कल्स होते हैं, दाग धब्बे होते हैं, वो लाइट होते हैं, हमारी स्किन का कॉम्प्लेक्शन फेयर होता है। विटामिन सी, विटामिन सी हमारे फेस पे जो भी जो भी दाग धब्बे होते हैं उन्हें लाइट करने में हमारी हेल्प करता है। इसके बाद गाइस है लिकोराइज एक्सट्रैक्ट। लिको लिकोराइज एक्सट्रैक्ट हमारे फेस पे जो भी डलनेस होती है उसे रिड्यूस करता है, टैनिंग को रिमूव करता है, ग्लो देता है हमारी स्किन को। कलौंजी एक्सट्रैक्ट मॉइस्चराइजिंग इफ़ेक्ट्स होते हैं इसमें एंड इसके साथ साथ इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इसके बाद गाइस विटामिन ई है। विटामिन ई हमारी स्किन पे जो भी दाग धब्बे होते हैं उन्हें लाइट करने में हमारी हेल्प करता है। तो जो भी इन्होंने इंग्रेडिएंट यहाँ पे मेंशन किए हैं वो सभी इंग्रेडिएंट्स इन्होंने ऐसे मेंशन किए हैं जो हमारी स्किन के लिए हेल्पफुल रहेंगे, लाइक हमारी स्किन को ग्लो देंगे एंड इसके साथ साथ जो भी हमारे फेस पे डलनेस होगी उसे रिड्यूस करेंगे, हमारी स्किन को सॉफ्ट करेंगे, स्मूथ करेंगे। तो ओवरऑल अगर इन इनके इन फेस वॉश की बात करूं, अपने एक्सपीरियंस की बात मैं बाद में करूंगी, लेकिन सबसे पहले अब अगर हम इनके फेस वॉश की बात करें तो ओवरऑल ये फेस वॉश ड्राई स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। तो गाइस इस पे इन्होंने और भी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है। इन्होंने ये भी बोला है कि ये जो फेस वॉश है ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना हुआ है और This herbal face wash is a perfect mix of two very beneficial ingredients, which is almond oil and green tea extract. It moisturizes the skin, providing smooth and dirt-free skin by cleansing it efficiently. It minimizes the pores and refreshes your face by providing a perfect glow.
तो गाइस यहाँ पे इन्होंने जो भी चीज़ें मेंशन की हैं वो मैं आपको साथ साथ में बताती जा रही हूँ। एंड uh, इन्होंने ये भी बोला है कि स्टोर आपको इसे ड्राई एंड कूल प्लेस पे स्टोर करना है। Do not use the damage और ब्रोकन स्किन, तो आपको डैमेज एंड ब्रोकन स्किन पे नहीं यूज़ करना। फ्लिप फ्लॉप कैप इसके साथ आपको मिलेगा। इसके टेक्सचर की बात करूँ तो गाइस इसका ऑफ वाइट जो है कलर है इसका। कई बार क्या होता है कि बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जिनमें बहुत सारा केमिकल डाला गया होता है और उनके कलर्स भी आप अगर देखेंगे ना तो उनके कलर्स भी बहुत ज़्यादा डार्क कलर्स होते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। फ्रेगरेंस की बात करूँ तो फ्रेगरेंस इसकी बिल्कुल माइल्ड सी है। जैसे मैंने आपको बोला कि इसका ऑफ वाइट कलर है, फ्रेगरेंस इसकी बिल्कुल माइल्ड है एंड जेल फॉर्म में है। बहुत ज़्यादा लेदर नहीं कर लेदर करता है हमारे फेस पे, बट हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा फॉर्म नहीं करता। तो गाइज़ इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा, अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ ना तो मेरा इसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि मेरी स्किन ड्राई है तो ड्राई स्किन के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है डलनेस की। उसके साथ साथ हमारी स्किन पे जो मेरे मेरे अपनी बात करूँ तो मुझे ओपन पोर्स की प्रॉब्लम थी, तो दोनों ही प्रॉब्लम्स मेरी इस फेस वॉश के साथ रिड्यूस हुई हैं। तो मैं इसे 20-25 दिन से यूज़ कर रही थी रेगुलर, तो मेरा एक्सपीरियंस इस फेस वॉश के साथ बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है। आप बाय करना चाहते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से चेकआउट कर लेना। तो यही थी मेरी आज की video. video अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। Thank you friends.